Acharya जी, जैसे आपने बताया कि जो भी कुछ मन के दायरे में आता है वो सब छिलके हैं, मतलब यानी असत्य हैं। तो पर पर असत्यों को हटाने के लिए भी जो जो डिस्क्रिशन होता है, जो या फिर जो कर्म होता है कि ये करना है ये नहीं करना है, वो भी मन से ही निकलता है। तो मतलब फिर वो छिलका, मतलब वो कैसे, मतलब वो वाला चीज़ वो क्या है, मतलब मतलब फिर वो जो डिस्क्रिशन है या उसको वो वो भी छिलके छिलका है या वो।
देखिए, दो रिश्ते हो सकते हैं आपके बीच और आपके नकाबों के बीच। एक रिश्ता ये हो सकता है कि आप आनंद में स्थिति अनुसार अपने नकाबों को होशपूर्वक पहने। हाँ, आप कहें मैंने अपने नकाबों का चयन करा है। नकाब तो पहनना ही है जब तक शरीर है, क्योंकि शरीर ही पहला नकाब है। <laughs> तो नकाब तो पहनने ही है जिस दिन तक शरीर है, लेकिन मैंने इन नकाबों का होश में चयन करा है। ऐसी सी बात है कि साहब नौकरी तो करनी है क्योंकि पेट चलाना है, पर मैं कहाँ नौकरी करूंगा इसका मैंने होश में चयन करा है। हम्म, और नौकरी और नौकरी एक बराबर नहीं होते। आप ये नहीं कह सकते कि एक आदमी यहाँ काम करता है, दूसरा वहाँ काम करता है, दोनों एक बराबर हो गए, दोनों काम करते हैं, दोनों तनख्वाह लेते हैं। साहब ज़मीन आसमान का अंतर है। एक बेहोशी में काम कर रहा है और दूसरे ने होश में चयन करा है। और देखो, होश में जो भी काम करा जाता है शुरू में उसकी कीमत अदा करनी पड़ती है, तो उसने कीमत अदा करी है। तो एक चीज़ ये होती है कि मैं अपने नकाबों का मालिक हूं, ये पहला रिश्ता है। हमने कहा दो तरह के रिश्ते होते हैं। पहला, मैं अपने नकाबों का मालिक हूं, मैंने उन्हें पहना है, मैं उन्हें उतार भी सकता हूं जैसी आवश्यकता होगी। और दूसरा होता है कि मैं सोया पड़ा हूं, मैं बेहोश हूं और नकाब ही मेरी असलियत बन बैठे हैं। ये दूसरा रिश्ता खतरनाक है, ये नहीं होना चाहिए। समझ रहे हैं? बस इससे बचना है। जब नकाब आपके मालिक हो जाते हैं तब आपका जो असली मालिक है वो खो जाता है। नकाब है, आप हैं, अहम, आई, और एक और है, तीसरा। हम्म? जिसे सच्चाई बोलते हैं, इसे आत्मा बोलते हैं। जब रिश्तेदारी आपकी और नकाबों की हो जाती है, इस तरह की नकाब आपके मालिक हैं, तो आपका और आत्मा का रिश्ता खत्म हो जाता है। अब नकाब मालिक है, आप गुलाम हैं, उनके नचाए नाचिए। दूसरी ओर मैंने कहा कि दूसरी संभावना है कि आप अपनी मर्जी के अनुसार, अपने विवेक, अपने बोध, अपने डिस्क्रिशन के अनुसार अपने नकाबों का चयन करें, चुनाव करें। वो कब होता है? आप नकाबों के मालिक तब होते हैं जब सच आपका मालिक होता है। अब तीन आ गए समीकरण में। पहले कितने थे? दो थे। पहले दो कौन थे? आप और आपके नकाब। हम्म, अहम और प्रकृति। अहम और प्रकृति, या जीव और संसार, ऐसे बोल लो। हम्म, मैं और दुनिया। जब सिर्फ मैं और दुनिया होंगे तो निश्चित रूप से इस समीकरण में दुनिया मालिक आप नौकर होंगे। जब आप के देखे बस दो होंगे, बस दो होते हैं, यही द्वैत चल रहा है। कौन सा द्वैत? दो ही है, दुनिया है और साहब हम हैं। जैसे कि ज्यादातर लोग कहते हैं I live in a world, और इसके अलावा कुछ है नहीं। जब भी ये स्थिति होगी आपके देखे, तो इस स्थिति में यह समझ लीजिए कि दुनिया मालिक, आप नौकर। <laughs> आप मालिक, आप बादशाह सिर्फ एक हालत में हो सकते हैं कि दो ना हो तीन हो। दो होंगे तो आप बर्बाद हो गए, तीन होंगे तो आप बादशाह हो गए। समझ में आ रही बात? तीसरा कौन है? तीसरा वो है जो है। <laughs> जैसे कोहरा गीत गा रहा हो, जैसे छाया शोर मचा रही हो, जैसे सपने में लड्डू खाया जा रहा हो। इतने असली हैं हम और संसार। <laughs> सपने में लड्डू तो नहीं मिलता, लेकिन फिर भी अनुभव सारे हो जाते हैं। दुख का भी, दर्द का भी, उत्तेजना का भी। लोग रो लेते हैं, लोगों की मौत हो जाती है सपने में। नकली है लेकिन बहुत दर्द दे जाता है, दे सकता है। हम्म, तो कोई चीज नकली है, इससे ये नहीं साबित हो जाता है कि बिल्कुल अर्थहीन है। सपना नकली होता है लेकिन तुमको नचा जाता है घंटों। हम्म, जिंदगी भी हमारी ऐसी होती है, है तो नकली पर हमें नचा जाती है। समझ में आ रही बात? हम्म, वो तीसरा आ जाता है जब, तो फिर मजे हो जाते हैं। हम्म, जैसे कोई बच्चा छोटा हो कोई, और उसको जो घर के नौकर हैं, हम्म, वही दौड़ाए रहते हो, पेले रहते हो, सब बिल्कुल शैतान बेईमान नौकर। वो छोटे बच्चे को दौड़ाए रहते हैं, उससे मज़े ले रहे हैं, उसके खाने की चीज़ें थी खा गए, उसको झूठ बोल दिया, हम्म, ज़्यादा उसने कुछ बोला तो उसे कोने में ले आके थप्पड़ भी मार दिया। ये तब होता है जब सिर्फ दो होते हैं, कौन? वो बच्चा और वो नौकर। बच्चा तुम हो, नौकर ये संसार है, बहुत बड़ा है, बहुत सारे नौकर हैं बड़े बड़े से, दुनिया बहुत बड़ी लगती है ना, हम तो छोटे से दुनिया हमारे इर्द गिर्द इतनी बड़ी। फिर बच्चा क्या करता है? बच्चा किसी तीसरे की गोद में जाके बैठ जाता है। कौन? जो असली है, जो मालिक है। अब वो उसकी गोद में आके बैठ गया है बच्चा। अब ये सारे नौकर क्या करेंगे? तुम मालिक की गोद में बैठे हो, दुनिया मालिक के साथ साथ तुम्हें भी सलाम करेगी। हम्म, किसी बड़े आदमी के तुम साथ चल रहे हो, बाजार से निकल रहे हो, देखा तुम्हें भी नमस्कार मिल जाते हैं। अकेले निकलो फिर क्या मिलेगा? फिर वो जूतों वाला पुरस्कार मिलेगा, नमस्कार नहीं मिलेगा। क्या अच्छा बेटा बड़ी धौंस बता रहा था कल, उनके साथ आया था, अब बताते हैं तुझे तू कौन है। हम्म, तो पूरी कथा का सार क्या है? बाजार में अकेले मत निकलना, लुटोगे तो लुटोगे, पिटोगे भी। तुम बच्चे हो, दुनिया बाजार है, पप्पा के साथ निकला करो। लेकिन पप्पा के साथ अगर बहुत समय से रह रहे हो, बड़ी आदत पड़ गई है, जितनी बार बाजार गए हो पप्पा के साथ ही गए हो, तो तुम्हें ये भ्रम हो सकता है कि दुनिया नमस्कार पप्पा को नहीं तुमको कर रही है, क्योंकि तुम जितनी बार गए हो तुम्हारा अनुभव यही रहा है कि लोगों ने नमस्कार कर दिया है, तो तुम्हें ये लगने लग जाता है क्या पता हमें ही करते हो। और धीरे धीरे उम्र भी तुम्हारी बढ़ रही है, होठों के ऊपर मूछें आ रही हैं, तो एक दिन तुमने कहा पप्पा को एक तरफ रखो, हम ज़रा बाज़ार अकेले घूम के आएंगे। हम्म, भाई अब किशोर हो रहे हो तुम, टीनेजर, आज की भाषा में निब्बे बन रहे हो। तो निब्बा बहादुर निकल पड़े बाज़ार में अकेले घूमने, और वहाँ जो उनका स्वागत हुआ जूतों से, पूछो नहीं, धौंस बता रहे थे इधर उधर, ऐसा है वैसा है। लोगों ने कहा हो तुम्हें बताएं तुमको आज मौसम कैसा है। समझ में आ रही है बात? तीन, उस तीसरे से पूछा जाता है, अपने नकाबों से पूछ के जिंदगी के फैसले मत कर लेना।
जो असली मालिक है, जो बाप है, जो पूछना है उससे पूछो, फिर सब तुम्हारे पीछे पीछे चलेंगे, दुनिया अनुगमन करेगी, मौज रहेगी।